हेलो युवा किसान साथियों तो मैं आपका वही Vishal Kumar Roy आपका स्वागत करते हैं प्यारा यूट्यूब चैनल Krishi Pradhan में। यदि आप भी पालते हैं गाय भैंस तो हो जाए सावधान, नहीं तो हो सकती है आपके पशुओं की मृत्यु। इस वीडियो में हम लोग पालतू पशु में होने वाले खतरनाक बीमारी hemorrhagic septicemia, शॉर्ट में बोले तो HS और हिंदी में बोले तो गलघोटू रोग के बारे में बात करने वाले हैं। साथ ही साथ हम लोग जानने वाले हैं कि बीमारी कैसे फैलता है, लक्षण क्या होता है, कितनी खतरनाक बीमारी है और उन किसान साथियों से भी मिलेंगे जिनकी पशु गलघोटू रोग के चपेट में आ गई थी। इस बीमारी से संबंधित सारी जानकारी के लिए इस वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहें। मैं दावा करता हूं आप भी 50% डॉक्टर बन जाएंगे और इस बीमारी से आप अपने पशु को बचा पाएंगे। सबसे पहले तो हम लोग गलघोटू रोग के बारे में जान लेते हैं। यह एक पशु में होने वाली खतरनाक बीमारी है जो अक्सर छः महीनों से लेकर दो साल के बीच वाली गाय भैंस में मौसम परिवर्तन होते समय अधिकांश देखा जाता है। जैसे कि लगभग पशु बारिश और सर्दी के शुरुआती दौर में गलघोटू रोग के चपेट में आ जाते हैं और उनका अकाल मृत्यु भी हो जाता है। यह रोग एक जीवाणु जनित रोग है जो पॉस्चुरेला मल्टीसेडा नामक बैक्टीरिया से फैलता है। यह बैक्टीरिया पशु के सांस नली के ऊपरी भाग में पहुंचकर अपना प्रभाव दिखाना शुरू कर देता है। कुछ ही घंटों के बाद भोजन नली में पहुंचकर मकड़ा की जाल की तरह बना देता है, जिससे पशु भोजन पानी करना छोड़ देती है। चलिए किसान साथियों तो अब हम लोग सुरेश राय जी से मिल लेते हैं, जो राज्य बिहार जिला वैशाली प्रखंड लालगंज ग्राम पंचायत गुडमिया के रहने वाले हैं। इनकी भी गाय कुछ दिन पहले गलघोटू रोग के चपेट में आ गई थी। चलिए किसान साथियों तो इनसे कुछ बात कर लेते हैं और अनुभव ले लेते हैं। प्रणाम अंकल जी, शुरुआती दौर में आपको कब पता चला कि आपकी गाय की तबीयत खराब हो रही है?
जब मैं सो के गाय को देखने गए तो गाय नीचे मुड़ी करके नीचे सिर को करके बैठी हुई थी।
हाँ हाँ।
उससे हमको बुझाया कि गाय का तबीयत खराब हो गया है।
खराब हो गया। हाँ। कुछ लक्षण बता सकते हैं जब आपकी गाय की तबीयत खराब होने लगी थी?
जब हम गाय को देखे तो गाय मूर्छित थी।
हम्म।
हम डॉक्टर के खबर किए।
हम हम्म।
डॉक्टर साहब जब आए तो वो देखे तो हमको कहे जे गाय के तबीयत खराब है।
तबीयत खराब है। आपको कब पता चला कि आपकी गाय गलघोटू रोग से पीड़ित हो गई है?
डॉक्टर द्वारा हमको पता चला कि मेरी गाय की गला घोटू रोग पकड़ लिया है।
अच्छा, क्या आपकी गाय बच पाई?
नहीं नहीं बच पाई।
इस बीमारी से बचने के लिए दर्शकों को कुछ ऐसा बताइए जिससे उनके मवेशी को समय रहते बचाया जा सकता है।
खैर हमको जो होने वाला था सो तो हो गया, लेकिन अब किसान को ऐसा न हो, इसलिए समय रहते डॉक्टर से संपर्क करें और अपने मवेशी के बचाने का प्रयास लोग करें।
हम्म। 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 धन्यवाद, thank you. तो किसान साथियों, उनकी गाय तो नहीं बच पाई।
यह बहुत दुख की बात है। पर एक और किसान साथी आपको मिलवाएंगे जिनकी पशु गलघोटू रोग से बच पाई। इसके लिए आपको एच एफ पार्ट टू देखना पड़ेगा क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी, इसमें लक्षण भी आपको बताना है। चलिए किसान साथियों तो गलघोटू रोग का लक्षण जान लेते हैं, जिससे आप आसानी से गलघोटू रोग को पकड़ सकते हैं और समय रहते ही अपने पशु का जान बचा सकते हैं। पहले तो पशु में अचानक तेज बुखार हो जाता है और बॉडी टेम्परेचर 105 डिग्री से लेकर 107 डिग्री तक चला जाता है। सूजन से आंख लाल हो जाती है, गर्दन में भी सूजन हो जाती है। जब आप ध्यान से सुनेंगे तो गर्दन से घर घर की आवाज़ आएगी। पीड़ित पशु लगातार मुंह खुली रखती है और ढेर सारा लार निकालते रहती है।
यहाँ गर्दन के नीचे गांठ भी बन जाता है, आप इसे पकड़कर देख सकते हैं और पशु को सांस लेने में भी तकलीफ होता है।
गलघोटू रोग से पीड़ित पशु को कैसे बचाएं जानने के लिए एच एफ पार्ट टू देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तब तक के लिए नमस्कार, प्रणाम। वीडियो से जानकारी मिली है तो लाइक करें। कृषि फल फूल से संबंधित जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल krishi Pradhan को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।